हेलो बच्चों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम भी सुन रहे कहानी माली और मटका चोर। बच्चों, अकबर और बीरबल की ये एक बहुत अच्छी स्टोरी है, आइए हम इसको सुनते हैं। एक बार की बात है, बीरबल अपने गांव से गुजर रहे थे, तभी उन्हें एक किसी के रोने की आवाज़ सुनाई दी। उन्होंने जब चारों ओर देखा तो उन्हें एक बूढ़ा आदमी रोता हुआ दिखाई दिया।
बीरबल ने जब उसके पास जाकर देखा तो पता चला कि ये तो राजा अकबर के बगीचे में काम करने वाले माली हैं। बीरबल ने उससे उसके रोने का कारण पूछा। उस पूछने पर पता चला कि शाही बगीचे में आम के पेड़ की जड़ के नीचे उसके जीवन का या जीवन भर की पूरी कमाई का मटका रखा हुआ था, जो कि अब वहाँ नहीं है। बच्चों, जब भी जो हम पूरी ज़िंदगी हम जितना भी अर्न करते हैं उसे हम क्या कहते हैं? जीवन भर की कमाई। बीरबल ने उसकी बात सुनी और फिर कहा, आप चिंता ना करें, आपका मटका आपको मिल जाएगा। इतना कहकर बीरबल वहाँ से चले गए और सोचने लगे कि आखिर मटका कहाँ गया।
बच्चों, बीरबल को चिंता होने लगी कि जब शाही बगीचे से कोई चीज़ कैसे गायब हो सकती है, है ना। वहाँ तो बहुत सिक्योरिटी रहती है और सब कुछ पहरेदार वगैरह सब रहते हैं कि, लेकिन उनको यही सोचने में बार बार आ रहा था कि आखिर मटका कौन निकाल सकता है, क्योंकि बगीचे में माली जिसका चोरी हुआ मटका, वो राजा अकबर और बीरबल ही जा सकते हैं, है ना। उस बगीचे में कौन कौन जा सकता था? सिर्फ अकबर और बीरबल ही जा सकते हैं। इन तीनों के सिवाय उस बगीचे में और किसी को जाने की अनुमति नहीं है। बहुत सोचने पर बीरबल को याद आया कि जड़ी बूटी लेने के लिए कहीं शाही हकीम तो बगीचे में नहीं गए। इसका पता लगाने के लिए बीरबल ने अकबर से कहकर हकीम को महल में बुलवाने को कहा। हकीम को महल में आने का आदेश दे दिया। हकीम के महल में आने से पहले बीरबल ने महल में मौजूद मंत्रियों से पूछा, कौन कौन हकीम जी से अपना इलाज करवा रहा है। तब एक मंत्री ने बताया कि उसको दस्त लग गए थे, जिसका इलाज हकीम जी कर रहे हैं। दस्त के लिए उन्होंने आम के पेड़ की जड़ से बनी दवाई दी है। हकीम जी महल में पहुंच जाते हैं तो बीरबल उन उनको कहते हैं, हकीम जी मुझे दस्त की परेशानी हो गई है, इसके लिए आपके पास कोई दवाई हो तो मुझे दे दीजिए, जिससे जल्दी मैं ठीक हो जाऊं। इतना सुनकर हकीम जी बोले, मेरे पास एक ऐसी दवाई है जिससे आपके दस्त ठीक हो जाएंगे। मैंने ये दवाई मंत्री को भी दी थी, लेकिन ये दवाई केवल शाही बगीचे में लगे आम के पेड़ की जड़ से ही बन सकती है। जैसे ही हकीम जी ने यह कहा, बीरबल तुरंत समझ गए कि मटका इन्होंने ही निकाला है। है ना बच्चों? क्यों समझे? क्योंकि उन्होंने आम के पेड़ की जड़ की बात की। बीरबल ने कहा, अब आप सिक्कों से भरे मटके के बारे में खुद बताएंगे या हम अपने तरीके से पूछें? हकीम जी ने कहा,
हुजूर मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझे लगा ये मटका बहुत पहले का दबा हुआ है, इसलिए मैंने उसे निकाल लिया। अकबर ने बीरबल की तारीफ करते हुए कहा, तुमने आज फिर अपनी बुद्धि बुद्धिमानी से मटका चोरी करने वाले को पकड़ लिया। मटका चोरी करने की वजह से अकबर ने हकीम से शाही पद छीनने का आदेश दे दिया, लेकिन बीरबल ने कहा, इन्होंने तो सच बता दिया था, इसलिए इन्हें सज़ा नहीं मिलनी चाहिए। जिस माली का मटका चोरी हुआ था उसे महल में बुलाया गया और उससे पूछा कि मटके में क्या था। माली ने बताया, 120 सोने के सिक्के। बीरबल ने कहा, ये आपकी गलती थी कि आपने अपने मटके को ज़मीन में छुपाया, इसलिए आपके मटके में से 10 सिक्के हकीम जी की सच्चाई के लिए इन्हें दिए जाते हैं, ताकि आगे से कोई ऐसी गलती ना करे। बीरबल का यह तर्क सुन राजा अकबर बहुत खुश हुए। तो बच्चों, देखा आपने कि हमने आ, कहानी पूरी सुनी, क्या समझ में आया आपको मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं और कहानी कैसी लगी ये ज़रूर बताएं। आपके हर एक कमेंट से मुझे बहुत अच्छा लगता है और नई-नई कहानियाँ मैं देखती हूँ और वो सुनाने की कोशिश करती हूँ। तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें और कहानी कैसी लगी ये कमेंट में आप ज़रूर लिखें। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।